इस स्कूल में करोड़ पती लोगों के बच्चे पढ़ते हैं, लेकिन इन सब में डेविड ही एक अरब पती है। ये रोजाना क्लास में सभी बच्चों के लिए महंगे महंगे गिफ्ट्स लाता है और इसके पास अपनी लिंबो भी है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। दर असल डेविड एक मिडल क्लास बॉय है और इसके पैरेंट्स कार्ड़ बोर्ड सेल करते हैं ताकि इसकी पढ़ाई का खर्चा उठा सके। एक दिन डेविड अपने क्लास मेट से अपना आलिशान मेंशन दिखाने का वादा कर देता है, जो कि इसके पास है ही नहीं। अब ये लिसा की मदद लेता है और एक किराय का मेंशन ढूंडने के लिए कहता है। लिसा इससे 22,000 डोलर मांगती है। डेविड मान जाता है। रात में ये अपने पैरेंट्स की बातें सुनता है कि उनकी अभी तक की कमाई 22,000 डोलर है। जो कि अब डेविड के पिता का इलाज करने के लिए काम आएगी। डेविड का क्लास में मजाक ना बन सके। इसलिए ये अपने पैरेंट्स की जिंदगी भर की कमाई को चुरा लेता है। और दिखावा करने के लिए मेंशन रेंट पर ले लेता है। यहाँ पर दो नौकर होते हैं जिन्हें देखकर डेविड का दिमाग हिल जाता है क्योंकि ये इसके पैरेंट्स है।